हेलो, नमस्ते, सवाई जना लाई हिश्वागाच्छ यू वीदियो में आजको यू वीदियो कोक्षा 10 मां अध्यन गरी राखने विद्यार्थी भाई बैनी हरू जो SEE परिक्षा को लागी तैयारी गर देछन बिसेश करी, Optional Maths को Standard Deviation निकालनी तरीका आजको यू वीदियो में हामी तपाहरू मांज चर्चा गर देछू स्टेप वाईज स्टेप केके घन परच त्यू स्टेप अरू मां यहां तपाहरू लाई डेखाऊने छू आजको यू पीदियो मां, Standard Deviation निकालने बिविन तरीका हरू मद देख Actual Mean Method Actual Mean Method को बारे मां चर्चा गर ने छू यूवण दा अगा दी, Direct Method को बारे मां हमेले चर्चा गरी सके का छू बने, आउन रूस, अवा Actual Mean बाठ कासरी Standard Deviation निकालने तर्शको लागी, दे फर्मूला यूजद इन दिस मेथोड इस, Standard Deviation is equals to summation रूट देखाऊने, fm minus mean whole square by n हामी यू फर्मूला प्रोय कर सों तर्शको लागी, क्यक्य स्टेप और चाहिन साता? तो यूज दिस फर्मूला, फोलू द फॉल्ग स्टेप्स नमर वान मा नमर वान मा Find the midpoint of each class which is denoted by m पोलू स्टेप्स मा, ता पाइले सब्बई क्लास को मध्य मान अथ्वा midpoint निकालनो पर सा Midpoint निकाली सके बची, दोस्रो स्टेप्स मा Find the automatic mean ता पाइले, अंक गनी तिया मध्यक निकालनो पर सा अंक गनी तिया मध्यक निकालने formula mean is equals to summation fm by n तेसको लागी, ता पाइले, अईले पर्खर येवंदा अगादीको स्टेप्स मा, निकालीको mid value रा तेसको frequency multiply गवनो पर सा रा तेसको total i n ले divide गवनो पर सा एती गरे पशी, ता पाइले, mean निकालनो शक्नूंछा mean आई सके पशी, टेसरो स्टेप्स मा, हामी deviation निकालचां take deviation of each midpoint from the arithmetic mean deviation भन्ना ले difference भुजदा रामरोंचा midpoint from arithmetic mean यह midpoint भर arithmetic mean को difference, that is, m-min निकालचां यह को लागी यहड़ा और को छुट्य कोलूं हामी बनाऊंचां यह deviation निकाली सेके पशी, fourth step मा, टेसको square गर्शां square is of m-min to get m-min whole square यह को लागी छुट्य कोलूं बनाऊंचां देस पशी, u square आई सेके पशी, देसलाई, multiply each of m-min whole square with their corresponding frequencies to get f m-min whole square यह पाउनो को लागी, यह deviation को square रा corresponding frequencies multiply गर्शां अनि एत्ती गरी सेके पशी, आन्त मा, एसको sum total हामी निकाल सुम calculate total of f m-min whole square एत्ती गरी सेके पशी, हामी लाई चाहिने सब य वैलू जरू आई साके को हुँछा मने अब इसको value substitute करे रा, step 7 मा, हमी mean deviation निकाल सुम substitute the values of each, summation f m-min whole square and n in formula यह formula मा, हमी n को रा इसको value substitute कर सुम एत्ती गरी पची, we get standard deviation एत्ती गरी पची, हमी standard deviation पाउनो साक्सुम आवा, standard deviation बहाएग, आवा, question ले, coefficient coefficient of standard deviation निकाल पने बने बने, त्सको लागी हमी ओर formula याद गवनो पने हुँँँच, रही यो formula हुँँच mean, sorry, standard deviation divided by mean आमीले standard deviation बने निकाली सकेगा होंचों बने mean बने आमीले निकाली सकेगा होंचों यो द्विटा को value S मा substitute कर देने हो बने आमीले coefficient of standard deviation निकाला सक्षों तेस्तरी coefficient of variance variance नात्र निकाला बने हो बने variance बने को standard deviation को square हो और यह लाइ इसलाइ standard deviation square गरे पसी यह वारियन सांसा रह अंतम है कुशंट अफ वारियन स निकान लो परिवने standard deviation इन्टु 100% गर्दिचम एत्ती फोर्मुला हामिले लगावने होवने हामिलाइ चाइने सब्सक्राइब वारियन स्टैंडर डिवेशन कोपसेंड अफ स्टैंडर डिवेशन वारियन्स रा कोपसेंड अफ वारियन्स निकानना सक्षूं इस स्टैपर याद गर्नुस अब मा इस स्टैपर संगाई एवरा एक्जाम्पल मा तपाला गरे रा देखाऊंचु तेसको स्टैप र यू स्टैपर याद गर्नुआलाब आउनुस एक्जाम्पल शुरू गरूं आउनुस एक्जाम्पल बद्धार का व्धड़ ओंग ती का व्धिय स्टैपर थास्टैपर टाली का व्धार करो स्टैपर तेसन अचम्पल व्धिवरे दुरूं ओड़ने अचास्पल यू दोट्रश्या लगू बड़ने माद हैंग झाल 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 झाल